Hello friends, welcome to my new video. आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं T V S Apache R R three ten के बारे में। तो इसमें मुझे क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छा नहीं लगता है, उसके बारे में हम आज आपको बताने वाले हैं। मैं अपना खुद का एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि मुझे क्या अच्छा लगता है और मुझे क्या अच्छा नहीं लगता है T V S Apache R R three ten में। तो अगर वहीं मैं बात करूं तो मुझे फ्रंट लुक तो बहुत बढ़िया लगता है, फ्रंट से बहुत अच्छा लगता है। मतलब मैं क्या बताऊं, मुझे तो बहुत पसंद है भाई, फ्रंट लुक मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अगर बैक से देखें तो बैक भी इसका एल ई डी लाइट मिल जाता है, बैक भी बहुत अच्छा है इसका, बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। और अगर आप इसको ड्राइव करोगे तो बहुत मज़ा आने वाला है आपको इसको ड्राइव करके। मतलब पिकअप बहुत शानदार पिकअप है, बहुत अच्छा फील होगा आपको जब आप राइड करोगे तो। ऐसे लगेगा, ऐसे नहीं लगेगा आपको कि थ्री टेन मतलब तीन सौ दस सीसी की बाइक आप राइड कर रहे हो, आपको लगेगा कि इससे ज़्यादा सीसी की बाइक आप चला रहे हो, आपको बहुत मज़ा आने वाला है। और अगर वही मैं बात करूं तो इसमें आपको ना स्लीपर क्लच मिल जाता है, ये आपके लिए काफ़ी अच्छी बात है। स्लीपर क्लच आपको मिल जाता है जो कि आपके लिए प्लस पॉइंट है। और वहीं अगर मैं बात करूँ स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर बहुत बढ़िया दिया गया है पूरा। अभी तो बी एस सिक्स जो आया है उसमें आपको टी एफ टी दे रखा है, टी एफ टी डिस्प्ले दे रखा है उसमें, तो उसमें बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं, तो आप उसको देख लेना, उसमें बहुत सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। अगर वहीं मैं बात करूँ टायर के बारे में तो आपको फ्रंट टायर एक सौ दस और बैक टायर एक सौ पचास एम एम का मिल जाता है, जो कि बहुत अच्छा है। और आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आएगा चलाने में, क्योंकि टायर जितने मोटे होते हैं उतना बढ़िया होता है गाड़ी चलाना। तो अब हम बात करें अगर माइलेज के बारे में, तो भाई देखो इसमें आपको कंपनी जो क्लेम करती है आपको बोलती है कि आपको थर्टी थर्टी फाइव तक का माइलेज निकल जाएगा, लेकिन इतना माइलेज मिलता नहीं है आपको। मुश्किल से ट्वेंटी फाइव टू थर्टी तक का माइलेज आपको मिलेगा, ट्वेंटी फाइव टू थर्टी के बीच में आपको माइलेज मिलेगा। हाँ, अगर आप अच्छे राइडर हैं, आप अच्छे से चलाते हैं तो आपको थर्टी टू थर्टी फाइव के बीच में भी माइलेज निकल सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर वही मैं बात करूं तो इसका इसको जो कंपटीशन है वो है बजाज डोमिनार फोर हंड्रेड से। हाँ, लेकिन एक बात अगर बोलूँ तो दोनों के प्राइस में बहुत फ़र्क है। बजाज डोमिनार आज की डेट में आपको two thirty two thirty one में आपको मिल जाता है ऑन रोड प्राइस, जो कि ये आपको मिलेगा, शायद मैं कंफर्म नहीं हूँ, बट ये आपको मिलेगा टू सेवेंटी टू एटी के आसपास ऑन रोड प्राइस आपको मिलेगा। तो फ़र्क बहुत है।
तो ये चीज़ें हो गई। और वहीं अगर मैं बात करूं इसका जो पावर है ना, ये जो बाइक है वो single cylinder four stroke engine है, single cylinder four stroke engine है, एफ आई के साथ में आता है। तो ये थर्टी फोर पी एस का पावर जनरेट करता है nine thousand seven hundred R P M पे। और वहीं टॉर्क की बात करूं अगर मैं, तो ये आपका twenty seven point three newton metre का टॉर्क जनरेट करता है seven thousand seven hundred R P M पे। और इसमें ना डुअल चैनल मिल जाता है, डुअल चैनल ए बी एस आपको दिया गया है, फ्रंट और बैक दोनों में आपको डिस्क पैड मिलता ही। हालांकि इतनी हैवी गाड़ी है तो इसमें दोनों आगे पीछे डिस्क तो मिलेगा ही, ड्रम का कोई ऑप्शन नहीं इसमें। तो यहाँ पर आपको डुअल चैनल ए बी एस देखने को मिलता है, ठीक है, ये एक अच्छी बात है। और हाँ, एक बात और बोलूँगा आपको कि यहाँ पर आपको किक नहीं मिलता, यहाँ पर पूरा सेल्फ स्टार्ट आपको मिलेगा। इसमें आपको पूरा पूरा आपको सेल्फ स्टार्ट ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो आगे अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो इसका ट्रांसमिशन के बारे में बात करूँ ना, तो यहाँ पर आपको मैनुअल ट्रांसमिशन मिलता है, छः गियर मिलते हैं इसमें, वन डाउन फाइव अप, ऐसे आप इसमें गियर लगा सकते हैं। तो ये एक अच्छी बात है, छः गियर आपको मिल जाते हैं। और हाँ, एक बात और बोलूँ, अगर इसकी टॉप स्पीड के बारे में अगर हम बात करें ना, तो इसकी टॉप स्पीड बहुत अच्छी है। मतलब जहाँ तक मुझे जानकारी है एक सौ साठ एक सौ सत्तर तक जाती है, कुछ लोगों ने इससे भी ज़्यादा भगाया है। तो टॉप स्पीड काफ़ी अच्छी है, टॉप स्पीड में प्रॉब्लम नहीं है। और साउंड क्वालिटी इसका जो एग्जॉस्ट साउंड है वो बहुत बढ़िया है, मुझे बहुत पसंद आता है। मैं पर्सनली जो भी बातें बता रहा हूँ मैं आपको, मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि मुझे क्या अच्छा लगता है और क्या अच्छा नहीं लगता। और जो राइडर कंफर्ट है, राइडर कंफर्ट ठीक ठाक है, मतलब इतना मैं नहीं बोलूँगा, ठीक ठाक है। लेकिन जो पिलियन है, पिलियन में तो भाई साहब उस पर आप बैठ के तो मतलब क्या बोलूँ अब आपको, उस पर आप पाँच किलोमीटर भी पिलियन के साथ में, पिलियन की तो हालत ख़राब हो जाएगी उस पर अगर बैठेगा तो। तो पिलियन के लिए उतना अच्छा कंफर्ट उसमें नहीं दिया, लेकिन राइडर के लिए कंफर्ट अच्छा आपको दिया है। तो वहीं अगर मैं बात करूँ ना, जैसे गियर छः है वो तो बात कर लिया, वहीं अगर मैं बात करूँ बोर के बारे में, तो इसका बोर आपको अस्सी एम एम का बोर मिल जाता है और स्ट्रोक जो मिलता है वो बासठ पॉइंट एक एम एम का आपको स्ट्रोक मिल जाता है। काफ़ी अच्छा है। मैं एक वीडियो बनाऊंगा कि बोर स्ट्रोक का मतलब क्या होता है इंजन में, वो काम क्या करता है, ज़्यादा होने या कम होने से उसमें क्या फ़ायदा है क्या नुकसान है, उसके बारे में मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ। तो वहीं अगर मैं बात करूँ तो आपको जैसे कि मैंने बताया कि डुअल चैनल ए बी एस के साथ में आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ना आपको स्पीडोमीटर, इसके स्पीडोमीटर में ना आपको ब्लूटूथ, आ, मिल जाता है और अलग अलग टाइप के आपको मोड मिल जाते हैं। और ब्लूटूथ से इसका कोई ऐप भी एक आता है और टी वी एस का, और उससे आप सारी डिटेल देख सकते हैं क्या है कैसे है। और अगर मैं बात करूं इसका जीरो टू सिक्सटी की speed, zero to sixty company company claim करती है two point nine three second में ये जीरो टू सिक्सटी जाती है। और अगर जीरो टू हंड्रेड की बात करें तो zero to hundred company claim करती है कि seven point one seven I think one seven second में ये आपका जीरो टू हंड्रेड जाता है, तो ये कंपनी क्लेम करती है। तो पिकअप तो भाई बहुत शानदार पिकअप है, बहुत ज़बरदस्त पिकअप है। बस जो राइडर है उसको ही मज़ा आएगा, पिलियन को तो मज़ा बिल्कुल नहीं आएगा। आप लॉन्ग राइड पर भी इसको लेके जा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा हो सकता है कि आपको बैक पेन की प्रॉब्लम आए इस बाइक पे, थोड़ा सा, सबको नहीं, किसी किसी को ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है। तो वहीं अगर मैं आगे बात करूं, वहीं अगर मैं डायमेंशन और कैपेसिटी की बात करूं तो यहाँ पर डायमेंशन में लेंथ जो मिलता है ना वो two thousand one M M आपको इस बाइक का मिल जाता है। और विड्थ आपको बात करूँ seven eight six M M आपको मिल जाता है। हाइट आपको double one three five M M मिल जाता है। फ्यूल कैपेसिटी इसमें ग्यारह लीटर का टैंक है। इसमें ना टैंक थोड़ा छोटा दे दिया है, इसमें कम से कम फिफ्टीन लीटर का, पंद्रह लीटर का टैंक तो होना ही चाहिए था, क्योंकि भाई एक तो माइलेज कम है, अगर आप लॉन्ग राइड पे जाते हैं तो आपको बार बार टैंक फुल करवाना पड़ेगा। तो थोड़ा कंपनी को सोचना चाहिए कि अगर कंपनी मेरी बात सुन रही है तो उसको कम से कम थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन लीटर तक का इसको टैंक बना के देना चाहिए था। टैंक इतना होना चाहिए था। ग्यारह लीटर मतलब क्या है, कुछ भी नहीं है, तो थोड़ा टैंक छोटा है। चलिए, और वहीं अगर मैं बात करूं ग्राउंड क्लियरेंस तो अच्छा मिल जाता है आपको, वन एटी एम एम आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है जो कि अच्छा है। वहीं अगर मैं व्हील बेस की बात करूं तो one three six five one thousand three hundred sixty five M M आपको व्हील बेस देखने को मिलता है। और मैं बात करूं टोटल कर्व वेट कितना है तो यहाँ पर कर्व वेट आपको वन सेवेंटी फोर किलोग्राम मिल जाता है और लोड कैपेसिटी वन थर्टी किलोग्राम। तो ये चीज़ें हैं। और इसमें ना जो हेडलाइट है ना, हेडलाइट हमको बहुत अच्छा लगता है। ये प्रोजेक्टर है, आपको सब कुछ एल ई डी लाइट मिलता है यहाँ पे, कोई बल्ब वाली कोई बात नहीं यहाँ पे। यहाँ पर आपको सब कुछ प्रोजेक्टर, मतलब प्रोजेक्टर बोले तो L E D projector headlamp आपको सामने मिल जाता है जो हेडलाइट है आपका, लेकिन बाकी जितनी भी है सारा सारा आपको एल ई डी देखने को मिलता है। यहाँ पे बल्ब कुछ भी आपको नहीं मिलेगा। एक बात और बोलो, यहाँ पे यहाँ पे इसका जो थ्रोटल है ना, थ्रोटल इसमें वायर नहीं है। अगर आप देखोगे इसमें वायर नहीं है, इसमें इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल दिया है, इलेक्ट्रॉनिक, तो इसमें वायर नहीं है। एक ये प्लस पॉइंट है, ये नया दिया और किसी बाइक में अभी तक तो फिलहाल नहीं आता है, तो ये इलेक्ट्रॉनिक थ्रोटल आपको दिया गया है। तो यहाँ पर बाकी तो लो फ्यूल इंडिकेटर और साइड स्टैंड, जितने भी छोटे मोटे फीचर्स होते हैं वो सारी चीज़ें तो आपको इसमें देखने को मिलती ही मिलती है। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में टायर के बारे में बात किया था, तो आपको टायर ना one एक सौ दस सत्तर सत्रह का टायर मिल जाता है, एक वन टेन सेवेंटी सेवेंटीन का टायर मिल जाता है फ्रंट। और बैक की बात करूँ तो वन फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटीन का टायर मिल जाता है, एक सौ पचास साठ सत्रह का आपको पीछे का टायर मिल जाता है। और जो इसका व्हील साइज है ना वो है four thirty one point eight M M, one thirty four thirty one point eight M M आपको फ्रंट एंड रियर दोनों व्हील साइज आपको देखने को मिल जाता है। तो वहीं अगर मैं डिस्क की बात करूँ ना तो फ्रंट में आपको तीन सौ एम एम का डिस्क दिया गया है और रियर में आपको दो सौ पचास एम एम का डिस्क दिया गया है। जो कि अगर मैं बात करूँ ना डोमिनार में अगर आपने देखा होगा, पिछला वीडियो अगर आपने देखा होगा, वहाँ पर तीन सौ बीस एम एम का फ्रंट डिस्क दिया गया है, जो कि अगर देखा जाए तो एक तरह से आ, कम है डोमिनार से अगर कंपेयर करें। रेसर बाइक है तो इसमें थोड़ा सा डिस्क जो है बड़ा होना चाहिए, डिस्क प्लेट जितना बड़ा होता है उतना ब्रेकिंग अच्छा होता है आपका। तो ये चीज़ें हो गई। तो अगर मैं बात करूँ तो गाड़ी जो है ओवरऑल बहुत अच्छा है, आप चला के देखोगे तो आपको बहुत पसंद आएगा। ये जो मुझे पसंद आया मैंने आपको बताया। माइलेज भी आपको ठीक मिल जाता है, लुक तो बहुत ज़बरदस्त लुक लगता है मुझे, पिकअप बहुत बढ़िया पिकअप है इसमें, माइलेज भी आपको मिल जाता है, बाइक के हिसाब से आपको माइलेज ठीक ठाक मिल जाता है। पिलियन कंफर्ट नहीं है, प्रोजेक्टर हेड हेड लैंप आपको मिल जाता है, सारे टर्न इंडिकेटर जितने भी सारे एल ई डी मिल जाते हैं। बाइक बहुत अच्छी है, दो कलर में, एक तो रेड में एक ब्लैक में, दो कलर में आपको मिल जाता है देखने को। तो आप इसको देख सकते हैं और आप ले सकते हैं। हाँ, लेकिन अगर कभी आप बाइक लेने के लिए जा रहे हैं तो आप लेने के पहले कोई सी भी बाइक हो टेस्ट राइड लेना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि टेस्ट राइड तो आपको लेना ही चाहिए, बिना टेस्ट राइड की बाइक आपको नहीं लेना चाहिए। इस बात को हमेशा ध्यान में रखना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी हम अगला वीडियो जो कंपेयर करेंगे वो बजाज डोमिनार चार सौ और T V S Apache R R three ten को दोनों को कंपेयर करेंगे, तो उसमें देखेंगे क्या कैसे अच्छी है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए धन्यवाद, जय हिंद।